स्वागत है एक बार फिर से आप सभी साथियों का Drishti pcs की इस नई वीडियो में। मेरा नाम है सलमान। जैसा कि आप सभी को पता है, हम साइंस This Week श्रृंखला के अंतर्गत प्रत्येक सप्ताह एक नई वीडियो लेकर के आप सभी के समक्ष उपस्थित होते हैं। और इस वीडियो में बीते हफ्ते जो भी ऐसी महत्वपूर्ण खबरें सुर्खियों में हुई होती हैं, हैं जो कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी से जुड़ी होती है, तो उनके आधार पर सवालों को फ्रेम करके हम यहाँ पर चर्चा करते हैं। तो एपिसोड की शुरुआत करने से पहले एक निवेदन है आप सभी से कि ऐसे छात्र छात्राएं जिन्होंने Drishti pcs को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो Drishti pcs को, दृष्टि चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे जैसे परीक्षा की तिथि नजदीक आती जा रही है तो आप सभी को अपनी पढ़ाई को और भी ज्यादा धार देना होगा। इसलिए प्रत्येक खबर जो कि आपकी परीक्षा के मद्देनजर महत्वपूर्ण हो सकती है, कोई भी ऐसी खबर आप सभी से छूटने ना पाए जो कि दृष्टि के संस्थान की ओर से पूरी तरह से होलिस्टिक लेवल पर उसे कवर किया जाता है, तो इसका ज्ञान आपको मिलता रहे, इसका लाभ आप सभी को मिलता रहे, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हुए देखते हैं कि पहला सवाल आज के एपिसोड में क्या फ्रेम किया गया है। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Square kilometre array project Australia और अफ्रीका में कार्य करने वाले हजारों dish antena का एक संग्रह है। इसका उद्देश्य विश्व के सबसे बड़े radio telescope का निर्माण करना है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, ये आपको इन कूटों का प्रयोग करते हुए बताना है। दरअसल अभी हाल ही में स्क्वायर किलोमीटर एरे प्रोजेक्ट में भारत ने भी शामिल होने का फैसला लिया है, जिसकी वजह से ये एक बार चर्चा में बना हुआ है। अब इसके अगर हम बात करें तो स्क्वायर किलोमीटर एरे प्रोजेक्ट है क्या, तो यह ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका में कार्य करने वाले हजारों dish antena का एक संग्रह है और जिसका मुख्य उद्देश्य है कि विश्व के सबसे बड़े radio telescope का निर्माण करना है। इसके अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण बातों को देखें तो इस प्रोजेक्ट में शामिल होने का फैसला जब भारत ने लिया ही है तो ये क्या है कि ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के जो विभिन्न स्थान पर स्थित एकल इकाई के रूप में कार्य करने वाले जो हजारों dish antena है उनका एक संग्रह है और इसके अंतर्गत ये जो एंटीना है विशिष्ट एरे डिजाइन में स्थापित किए गए हैं जो कि एकल radio telescope के रूप में कार्य करेंगे। यानी कि इनको कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है और इनको ऐसी जगहों पर इस तरह से स्थापित किया गया है कि एकल radio telescope के रूप में कार्य करेंगे। अब ये जो प्रोजेक्ट है, अगर इसके नाम से आप देखें कि स्क्वायर किलोमीटर प्रोजेक्ट, तो अपने आप में ही ये कुछ चीज को दर्शाता है। तो दरअसल इसका, इसके नाम के पीछे जो है रेडियो तरंगों को एकत्र करने के लिए एक वर्ग किलोमीटर यानी 10 लाख वर्ग मीटर प्रभावी क्षेत्र के निर्माण की मूल योजना से लिया गया है। और यह जो टेलीस्कोप होगा जो कि विश्व का सबसे बड़ा radio telescope होगा, इसको किस आधार पर बनाया जाएगा, तो यहां पर देखिए तो इसका विकास जो है Australian square kilometre array pathfinder नामक एक अन्य शक्तिशाली टेलीस्कोप के अवलोकन पर आधारित है। जो एक अन्य शक्तिशाली टेलीस्कोप है ऑस्ट्रेलियन, इसके आधार पर इसका विकास किया गया है। तो यहां से देखिए प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। चलिए आगे की ओर चलते हैं। अगले सवाल की तरफ चलने से पहले आप सभी के लिए एक सूचना है। सूचना ये है कि गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर दृष्टि संस्थान की ओर से आप सभी के लिए आकर्षक छूट दी जा रही है और ये छूट 20 से 50 प्रतिशत तक है, जिसका लाभ आप लोग 21 जनवरी से लेकर के 25 जनवरी तक उठा सकते हैं। इसके लिए आप दृष्टि लर्निंग ऐप को तुरंत डाउनलोड कर लें, क्योंकि दृष्टि लर्निंग ऐप के माध्यम से ही जो भी ऑनलाइन कोर्सेज है और वहां पर टेस्ट सीरीज है उसमें आप छूट पा सकते हैं 20 से 50 प्रतिशत तक। और याद रखिए कि जो दिन है 21 से 25 जनवरी तक है। और इसके अलावा पेनड्राइव कोर्सेज पर भी ऐसी छूट दी जा रही है जिसमें कि 20 से 50 प्रतिशत तक छूट होगी 21 से 25 जनवरी तक। तो इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप इन दिए गए नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस लिंक के माध्यम से भी आप इस छूट का लाभ उठा सकते हैं। तो तुरंत अपनी सीट बुक करिए, तुरंत जो भी आप कोर्स लेना चाहते हैं उसको ले सकते हैं लिंक के माध्यम से, इन दिए गए संपर्क नंबरों पर कॉल करके, या जो भी आप टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो वो तमाम चीजें आप सभी के लिए उपलब्ध हैं इस आकर्षक छूट के साथ। तो 21 से 25 जनवरी की तिथि नहीं भूलिए, क्योंकि 25 तारीख के बाद ये छूट आप लोगों को नहीं मिलेगी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सफेद जेंटू पेंगुइन के सफेद पंखों का कारण है, विकल्प है leucism, मेलेनिन, जेंथोफोर या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो अगर हम जीव जगत की बात करते हैं, चाहे वो मनुष्य हो या कोई भी जानवर हो, कोई भी पक्षी हो, तो उनके जो त्वचा का रंग होता है, उनके पंखों का जो रंग होता है, उनके बालों का जो रंग होता है, उसके पीछे कोई ना कोई पिगमेंट जरूर होता है। तो इसी तरह से अभी देखिए कि सफेद जेंटू पेंगुइन जो अभी हाल ही में अंटार्कटिका के गैब्रियल गोंजालेज विडेला बेस में देखा गया है और यह जो सफेद पेंगुइन देखी गई है ये मादा थी। तो ये जो है चिली बेस के आसपास के क्षेत्रों में निवास करते हैं और आमतौर पे जो इसका पंख होता है उसमें सफेद के साथ साथ कुछ काले पंख भी होते हैं, लेकिन ज्यादातर इसका पंख जो है सफेद होता है। अब सफेद पंख होने की वजह से ये इतना ज्यादा लोगों को आकर्षण करता है कि शिकारियों को इसका शिकार करने में आसानी होती है। एक तरह से ये कह लीजिए कि ये जो पंख है ये इसके जान के दुश्मन तक भी बन जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि सफेद पंखों का जो मुख्य कारण है वह ल्यूसिन है, जो कि एक अनुवांशिक भिन्नता है जो कि त्वचा, पंख, बालों में रंग को प्रभावित करती है। और आईयूसीएन द्वारा इस सफेद जेंटू पेंगुइन को नियर थ्रेटेंड की श्रेणी के अंतर्गत रेड लिस्ट में रखा गया है। जो रेड डाटा लिस्ट होती है आईयूसीएन की, तो उसे उसमें इसे नियर थ्रेटेंड के अंतर्गत रखा गया है। तो leucism जो है प्रमुख कारण है इसके सफेद पंखों का। अब यहाँ पर मेलेनिन और जेंथोफोर्स की अगर हम बात करें तो ये भी अन्य जानवरों में या मनुष्यों में देखें तो त्वचा और उनके बालों के रंगों को प्रभावित करते हैं। तो किसको प्रभावित, मेलेनिन किसकी त्वचा को या किसके बालों को प्रभावित करता है, जेंथोफोर्स कहां पर त्वचा के रंगों को या पूरी की पूरी बॉडी को प्रभावित करते हैं। आप लोग इसको गूगल करके या अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, नहीं पता है तो खोज करके इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ट्रांसजेनिक सरसों संकर DMH-11 herbicide टॉलरेंट सरसों का अनुवांशिक रूप से संशोधित संस्करण है। इसे दिल्ली विश्वविद्यालय के centre for genetic manipulation of crop plants यानी CGMCP द्वारा विकसित किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, कूटों का प्रयोग करते हुए आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। तो दरअसल अभी हाल ही में न्यायालय में एक याचिका दायर की गई जिसमें जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों को लेकर के कई सवाल उठाए गए थे और इन्हीं सवालों को मद्देनजर न्यायालय ने केंद्र सरकार की तरफ से केंद्र सरकार से यह सवाल किया है कि क्या जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति ने जो ट्रांसजेनिक सरसों संकर DMH-11 की पर्यावरणीय निर्गमन को स्वीकृति प्रदान करने से पहले जो तकनीकी विशेषज्ञ समिति है उसकी रिपोर्ट पर विचार किया था। अब यहां पर देखिए, ये जो सरसों होती है इसके वैज्ञानिक नाम को अगर हम बात करें तो कभी-कभी इसके वैज्ञानिक नाम भी पूछ लिया जाता है। तो इसका वैज्ञानिक नाम जो है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस है, ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस। तो इस नाम को भी ध्यान में रखिए क्योंकि ये चर्चा में है तो सीधे-सीधे हो सकता है यही पूछ ले कि सरसों का वैज्ञानिक नाम क्या है। अब यहां पर देखिए कि जो ये DMH-11 herbicide tolerant सरसों का ये अनुवांशिक रूप से संशोधित संकरण है, इसकी वजह से क्या हो रहा है कि ऐसी भी बात कही गई है कि जो भारत में जो नेटिव स्पीसीज है सरसों की, जो नेटिव यहाँ पर क्रॉप है, उनको इससे नुकसान होगा। क्योंकि यहाँ पर अगर देखें कि ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों बनाई गई है, जो कि एक तरह से देखें कि जो विभिन्न तरह से हमारे लिए लाभदायक हो सकती है, इस, ये इस, क्योंकि इसकी वजह से जो उत्पादन है उसमें बढ़ोतरी होगी। और सरकार का ये कहना है कि जो खाद्यान्न तेलों पर हमारी निर्भरता है अन्य देशों पर, इसकी वजह से कुछ ना कुछ कमी आएगी। लेकिन याचिकाकर्ता के द्वारा इसके, इससे होने वाले जो विभिन्न प्रकार के नुकसान हैं उन पर सवाल उठाए गए हैं। साथ ही साथ जो देसी क्रॉप है उनके प्रोडक्शन में जो कमी आएगी, जिसकी वजह से जो भी किसान है उनकी आजीविका में कमी आएगी, इन तमाम पहलुओं पर इस याचिका के अंतर्गत प्रश्न उठाए गए हैं। तो कोर्ट के माध्यम से अगर हम बात करें तो ये सवाल उठाया गया है। अब इसकी अगर बात करें इसे कहां पर विकसित किया गया है, तो इसे दिल्ली विश्वविद्यालय के centre for genetic manipulation of crop plants के द्वारा विकसित किया गया। तो यहां पर देखिए ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाता है। अब यहां पर इसमें क्या डेवलपमेंट, क्या मॉडिफिकेशन किया गया है, तो इसमें बैसिलस एमाइलोलिक्फेशियंस नामक मृदा जीवाणु से अलग किए गए।
दो विदेशी जीन शामिल हैं। यानी कि एक जीवाणु है जो मृदा में रहता है जिसका नाम है बेसिलस एमाइलोलिक्फेशियंस, इससे दो जीन निकाले गए हैं और जो हमारी परंपरागत सरसों है उसमें इन जीन को डाल दिया गया है। तो उससे जो भी प्रजाति हमें मिली सरसों की उसको नाम दिया गया है DMH-11। तो इनके अंदर क्या है, ये जो दी जो जीन ये डाले गए हैं ये उच्च उपज वाले हैं, यानी कि उपज की जो उत्पादकता है उसको बढ़ा देते हैं, वाणिज्यिक संकर सरसों के प्रजनन को भी सक्षम करते हैं, यानी कि जो प्रजनन क्षमता है उसको भी बढ़ाते हैं। तो कुल मिलाकर के देखिए कि इसके अंतर्गत जो प्रोडक्शन है, उत्पादन है, वो काफी हद तक बढ़ जाएगा। तो यहां से देखिए प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। सवाल है, राघवन समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? चुनाव सुधार, डीआरडीओ, ISRO या हॉल, यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। राघवन समिति की अगर बात करें तो अभी हाल ही में इस समिति ने अपनी रिपोर्ट सौंपी है सरकार को और इसमें विभिन्न सुझाव भी दिए गए हैं। राघवन समिति की बात करें तो यह एक नौ सदस्यीय समिति है और इस समिति का गठन सरकार के द्वारा पिछले साल किया गया था। और इस किस लिए किया गया था, तो जो डीआरडीओ है उसके अंतर्गत जो आने वाले विभिन्न मुद्दे हैं उनको संबोधित करने के लिए के विजयन राघवन के अध्यक्षता में इस समिति का गठन किया गया था। तो इसका संबंध जो है डीआरडीओ से है। आइए इसके जुड़े हुए कुछ पहलुओं को देखते हैं। तो पूर्व प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन की अध्यक्षता वाली नौ सदस्यीय समिति ने अभी अपनी रिपोर्ट सौंपी है, जिसका गठन जो है पिछले वर्ष सरकार के द्वारा किया गया था, जो कि डीआरडीओ के कामकाज की समीक्षा के लिए गठित की गई थी। और इसका उद्देश्य क्या था कि डीआरडीओ के सामने आने वाले जो विभिन्न मुद्दे हैं उनको संबोधित करना और देश की रक्षा प्रौद्योगिकी क्षमता में सुधार करना था। इसने क्या सुझाव दिया है, क्या सिफारिश दी है, उसके अंतर्गत एक दो सिफारिशों के बारे में हम यहाँ पर जिक्र करते हैं जो मुख्य रूप से हमारे लिए काम की हो सकती है। तो रक्षा प्रौद्योगिकी परिषद के गठन की बात की है, जिसके अंतर्गत यह एक शीर्ष निकाय होगा जो कि देश की रक्षा प्रौद्योगिकी रोड मैप का निर्धारण करेगा। अब इस परिषद में कौन-कौन शामिल होगा, तो इसके अध्यक्षता जो है प्रधानमंत्री जी के द्वारा की जाएगी। इसके अलावा रक्षा मंत्री और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार इसके उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करेंगे। इसके अलावा यहां पर देखिए प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार तीन सदस्य हो गए। इसके अलावा यहां पर एक समिति और होगी। अब इस समिति में कौन-कौन से मेंबर होंगे, तो उसमें देखिए एक कार्यकारी समिति भी इस परिषद का हिस्सा होगी, जिसमें प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार, सेवा प्रमुख, उप प्रमुख और शिक्षा और उद्योग के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। इसके अलावा चीफ ऑफ डिफेंस भी इसमें शामिल होंगे। तो तीन मेंबर हो गए प्लस एक समिति हो गई। इसकी सिफारिश जो है इस समिति के द्वारा दी गई है, जिससे कि जो डीआरडीओ है उसकी फंक्शनिंग को में आने वाले जो विभिन्न प्रकार के मुद्दे हैं उनको संबोधित किया जा सके। साथ ही साथ जो भी देश की रक्षा और रक्षा प्रौद्योगिकी क्षमताएं हैं उनको और भी ज्यादा विकसित किया जा सके। तो यहां से देखिए प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी यानी डीआरडीओ हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Great Indian Hornbill की आईयूसीएन स्थिति क्या है? वल्नरेबल, लीस्ट कंसर्न, इंडेंजर्ड या नियर थ्रेटेंड। तो Great Indian Hornbill अभी एक बार सुर्खियों में है। उसकी वजह क्या है कि अरुणाचल प्रदेश के राज्य उत्सव पक्के पांगा हॉर्नबिल फेस्टिवल का नौवां संस्करण जो है अभी हाल ही में आयोजित किया गया है। और हॉर्नबिल जो है पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड में मनाया जाने वाला एक वार्षिक त्योहार भी है। हॉर्नबिल कहाँ पर पाया जाता है? तो मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय अफ्रीका और एशिया के क्षेत्रों में पाया जाने वाला एक पक्षी है जो कि बुसेरोटिडे परिवार से संबंधित है। इसके वैज्ञानिक नाम की हम बात करें तो बुसेरोस बाइकोर्निस इसका वैज्ञानिक नाम है। इसका शिकार जो है, इसकी चोंच आप देखिए यहाँ पर, इसकी ये जो चोंच है जिसे हम ऊपरी, जिसे हम कॉस्क भी कहते हैं अंग्रेजी में, और उसके पंखों के लिए किया जाता है। साथ ही साथ जो इसका मांस है उसमें काफी औषधि गुण होते हैं, तो औषधि महत्व के लिए भी इसका शिकार अवैध रूप से किया जाता है। और इसे बा, बात करें तो आईयूसीएन द्वारा वल्नरेबल की श्रेणी में रखा गया है। साथ ही साथ यह अरुणाचल प्रदेश और केरल का राज्य पक्षी भी है। तो किन दो राज्यों का राज्य पक्षी? अरुणाचल प्रदेश और केरल का राज्य पक्षी है। आईयूसीएन के द्वारा इसे वल्नरेबल की श्रेणी में रखा गया है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा, यानी कि वल्नरेबल। अगला प्रश्न है, ई साक्षी मोबाइल एप्लीकेशन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? एमपी लैड योजना, युवा निधि योजना, मातृत्व लाभ योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। ई साक्षी मोबाइल एप्लीकेशन का जो संबंध है वो एमपी लैड योजना से संबंधित है और इसे अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा। यहां पर एक होमवर्क है आप सभी के लिए कि ये जो चारों योजनाएं हैं यह कब कब लॉन्च की गई थी, किस सन में लॉन्च की गई थी, इसका उत्तर आप जब चाहें तो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, क्योंकि योजनाओं को उनके कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित करने से संबंधित सवाल विगत वर्ष के परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो आप जरूर इसको बताइए। अगर पता है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं पता है तो इसको ढूंढिए कि ये योजनाएं कब कब लॉन्च की गई थी और इसका उत्तर जरूर दीजिए। अब थोड़ा सा इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को हम देख लेते हैं। तो यह जो एप्लीकेशन है इसको लॉन्च करने के पीछे जो प्रमुख उद्देश्य है, एमपी जैसे आप देखते हैं तो एमपी का मतलब है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यानी सद जो सांसद लोग हैं उनसे संबंधित है। इस ऐप के माध्यम से जो एमपी लैड योजना के कार्यान्वयन में पारदर्शिता लाना, पहुंच और दक्षता को बढ़ाना है। यह ऐप सुविधा और पहुंच को और भी ज़्यादा आसान तरीके से बढ़ाएगा, जिससे सांसद जो है विभिन्न परियोजनाओं का प्रस्ताव, ट्रैक और निगरानी कर सकेंगे। यानी कि कुल मिलाकर के सांसदों द्वारा जो उनके क्षेत्र में विभिन्न प्रकार की परियोजनाएं चलाई जा रही हैं उनसे संबंधित क्या प्रस्ताव है, उनका ट्रैक रिकॉर्ड आराम से देख सकेंगे, सहजता से देख सकेंगे। इसके तहत सांसदों के लिए ई साक्षी मोबाइल एप्लीकेशन के लॉन्च के कई लाभ भी सामने आएंगे, जिससे उनके निर्वाचन क्षेत्र के विकास संबंधी जो भी परियोजनाएं हैं उनसे जुड़ सकेंगे और उनका प्रबंधन करने में एक क्रांतिकारी तरीके से बदलाव लाया जा सकता है। तो इसके पीछे मुख्य उद्देश्य यही है कि जो भी सांसद के क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की परियोजनाएं चलाई जा रही हैं उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड रखा जा सके, उनकी निगरानी कर की जा सके, जिससे कि जो भी परियोजनाएं हैं वो सही समय तक कार्यान्वित की जा सके और इसका लाभ लोगों को, जनता को मिल सके। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तिब्बती भूरे भालू की आयुसीएन स्थिति क्या है? वल्नरेबल, लीस्ट कंसर्न, इंडेंजर्ड या नियर थ्रेटेंड। तो दरअसल अभी हाल ही में तिब्बती भूरे भालू के का दस्तावेजीकरण किया गया है और इसे सिक्किम में हाल ही में देखा गया है। इसके अंतर्गत देखें तो सिक्किम वन विभाग और WWF-India द्वारा लगाए गए कैमरा ट्रैप की मदद से सिक्किम के ऊंचाई वाले इलाकों में इसे देखा गया है। इसे तिब्बती नीले भालू के नाम से भी जाना जाता है और यह विश्व में जो भी भालू की प्रजातियां हैं उनमें से सबसे दुर्लभ उप प्रजातियों में से एक है। विशेष रूप से तिब्बती पठार में ये पाया जाता है। अब इसकी एक स्पेसिफिसिटी है, एक खासियत यह है कि जो इसके गला गला है यहाँ पर येलो रंग की एक स्कार्फ जैसी पट्टी देखने को मिलती है, जिससे कि आप इसकी पहचान कर सकते हैं। और जो इसके कंधों से छाती तक चौड़ा होता है, यानी कि एक पीले रंग का स्कार्फ जैसा जो कॉलर इसके बॉडी में होता है, यह इसकी पहचान में प्रमुख निर्धारण करता है, यानी कि इसको किस तरह से अन्य भालुओं से हम अलग कर सकते हैं या पहचान कर सकते हैं, तो ये इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इसे आयुसीएन द्वारा लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में रखा गया है। तो यहां से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी हो जाएगा, यानी कि लीस्ट कंसर्न। अगला प्रश्न फ्रेम किया गया है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रोबा थ्री मिशन मंगल ग्रह के बाहरी वातावरण की विशेषताओं का बेहतर ढंग से पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया है। इसे जीएसएलवी द्वारा सितंबर 2025 में लॉन्च किया जाएगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से सही है या सही है ये आपको बताना है। तो प्रोबा थ्री मिशन की अगर बात करें तो ये मंगल ग्रह से संबंधित ना होकर के बल्कि सूर्य से संबंधित है। तो जो सूर्य का बाहरी वातावरण है जिसे हम CORONA भी कहते हैं, CORONA की विशेषताओं का बेहतर ढंग से पता लगाने के लिए इसे डिजाइन किया गया है और इसे सितंबर 2024 में जीएसएलवी नहीं बल्कि ISRO के PSLV यानी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया जाएगा। तो दूसरा कथन यहाँ पर देखिए गलत है। पहले कथन की अगर बात करें तो पहला कथन भी गलत है क्योंकि यहाँ पर मंगल ग्रह दे रखा है। तो यहाँ से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प डी हो जाएगा। तो दरअसल सितंबर 2024 में ISRO के PSLV द्वारा यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के प्रोबा थ्री मिशन को लॉन्च किया जाएगा। तो ये प्रोबा थ्री मिशन किसका है? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का है, जिसे ISRO के PSLV यानी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। और इसका जो इसे क्यों डिजाइन किया गया है? सूर्य के बाहरी वातावरण जिसे CORONA कहते हैं उसकी विशेषज्ञताओं विशेषताओं को बेहतर ढंग से पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके अलावा इसके अन्य उद्देश्यों में या लक्ष्यों में और भी कई सारी चीजें शामिल हैं, जिसमें कि, कि अंतरिक्ष में जो भी रणनीतियां हैं, मार्गदर्शन है, नेविगेशन है और नियंत्रण को मान्य करना भी शामिल है। इसमें दो छोटे उपग्रह कोरोनोग्राफ और आर्कुल्टर को एक साथ लॉन्च किया जाएगा, यानी कि इसके साथ साथ दो छोटे उपग्रह भी लॉन्च किए जाएंगे। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प डी हो जाएगा। दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार 2024 के तहत विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा और विज्ञान टीम श्रेणियों में कुल छप्पन पुरस्कार दिए जाएंगे। यह पुरस्कार 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के अवसर पर प्रदान किए जाएंगे। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है ये आपको बताना है। तो दरअसल अभी हाल ही में राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार 2024 के तहत इसकी घोषणा की गई है। अभी भारत सरकार के द्वारा विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की गई है और यह पहला राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार जिनकी घोषणा 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के अवसर पर की जाएगी। तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब होती है? 11 मई को होती है। एक फैक्ट आप लोगों के लिए यह महत्वपूर्ण है। इस और इसके तहत 13 डोमेन में चार श्रेणियों, जो चार श्रेणियां कौन कौन सी हैं? विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा और विज्ञान टीम। इसके अंतर्गत छप्पन पुरस्कार दिए जाएंगे। तो पहला स्टेटमेंट सही है। वहीं इसके अलावा जो सभी श्रेणियों के पुरस्कारों के लिए ये पुरस्कार समारोह जो है 23 अगस्त 2024 को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के अवसर पर आयोजित किया जाएगा। तो यहां से देखिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब होता है? 23 अगस्त को होता है। तो स्टेटमेंट में भी 23 अगस्त ही दिया हुआ है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी हो जाएगा। कितनी श्रेणियों में दिया जाएगा? चार श्रेणियों में। कौन कौन सी है? विज्ञान श्री, विज्ञान युवा, विज्ञान टीम और विज्ञान रत्न। इसके इन चार श्रेणियों में कुल छप्पन पुरस्कार दिए जाएंगे। कब दिए जाएंगे? 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस पर। और जो नामों की घोषणा की जाएगी वो 11 मई को की जाएगी। 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, आईसीडी 11 का संबंध निम्नलिखित में से किससे है?
विश्व स्वास्थ्य संगठन, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। तो आईसीडी 11 का जो संबंध है ये है विश्व स्वास्थ्य संगठन से है। दरअसल अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने आईसीडी, जिसका फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीज, इसका मॉड्यूल टू लॉन्च किया गया है, जिसके अंतर्गत आयुर्वेद, सिद्ध और यूनानी चिकित्सा पर आधारित रोगों से संबंधित डेटा और शब्दावली को शामिल किया गया है। अब आईसीडी क्या है तो दुनिया भर में स्वास्थ्य रुझानों और आंकड़ों की पहचान करने का यह एक महत्वपूर्ण आधार है। इसमें चोटों, बीमारियों और मृत्यु के कारणों के लिए लगभग पचपन हजार अद्वितीय कोड शामिल है। यह एक सामान्य कॉमन भाषा, एक तरह से कह लें एक सामान्य भाषा प्रदान करता है जो स्वास्थ्य पेशेवरों को दुनिया भर में स्वास्थ्य संबंधी जो भी विभिन्न प्रकार की जानकारियां हैं उनको साझा करने की अनुमति देता है। इससे यह समझने में मदद मिलती है कि किस कारण से लोग बीमार पड़ते हैं, मरते हैं और पीड़ा को रोकने और जीवन बचाने के लिए क्या-क्या करते हैं। तो इसके अंतर्गत अभी हाल में जो ये दूसरा मॉड्यूल लॉन्च किया गया है उसमें ध्यान रखिए आयुर्वेद, सिद्ध और यूनानी चिकित्सा, तीन चीजें हैं, आयुर्वेद, सिद्ध और यूनानी। इसको जरूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि सवाल सीधे सीधे यही पूछ, पूछा जा सकता है कि आईसीडी के मॉड्यूल टू में क्या शामिल नहीं है। तो उनमें से कोई ये तीनों रहेंगे और एक कोई और भी क्षेत्र दे देगा, आयुष दे देगा या कोई और भी इसमें क्षेत्र दे देगा, तो उसको आपको पहचानना रहेगा। तो इसलिए ध्यान रखिए इसमें आयुर्वेद, सिद्ध और यूनानी ही शामिल है। तो यहाँ से देखिए प्रश्न का जो सही उत्तर है क्या है, विकल्प ए है, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो ये रहा आज के एपिसोड का अंतिम सवाल और इस अंतिम सवाल के साथ आज के एपिसोड को हम यहीं पर विराम देंगे। मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों के साथ, कुछ नई सूचनाओं के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, शुक्रिया।